एक बार की बात है, एक किसान के दो बेटे थे। तो वो किसान बिल्कुल बीमार पड़ गया था, वो मरने की कगार पे था। तो अपने बेटों से बोला, दोनों बेटों से कि जाओ बेटा, मैं तुम्हें दो कबूतर देता हूँ, एक एक बेटे को दे दिया, दूसरा दूसरे बेटे को दे दिया। और जो इस कबूतर को जहाँ पे कोई भी नहीं होगा, जो इस कबूतर को जहाँ पे कोई भी नहीं होगा वहाँ पे इस कबूतर को मारना है, मैं सारी संपत्ति उसको ही दूंगा। तो दोनों चले गए, एक दूसरी साइड में चला गया, एक दूसरी साइड में चला गया। तो दोनों साइड में चले गए। तो एक ने तो देखा कि हाँ यहाँ पे कोई नहीं है, बिल्कुल घना जंगल है, बस यहाँ पे कोई नहीं देख रहा है। तो उन्होंने, उस लड़के ने कबूतर मार दिया। लेकिन दूसरा लड़का तभी देखा कि कोई नहीं था, लेकिन उसने जब मारने ही वाला था वो, तो उसका ध्यान ऊपर की तरफ चला गया। तो उसने सोचा कि मुझे कोई देख क्यों नहीं रहा, मुझे ऊपर वाला तो देख रहा है। तो उसने कबूतर नहीं मारा। तो वो क्या है, उसको ले गया वहाँ पे, उसके पापा के पास ले गया। और दूसरा वाला जो है बेटा, उसने मार दिया था। तो वो जिन, उसने पूछा किसान ने कि बेटा तू कबूतर जिंदा क्यों लेके आया है? तो उसने कहा कि पापा, मैंने सोचा कि मुझे कोई नहीं देख रहा है, लेकिन ऊपर वाला तो देख रहा है। तो तभी उसी किसान ने सारी संपत्ति उसी बेटे के नाम कर दी जिसने कबूतर नहीं मारा था। तो इससे हमें क्या शिक्षा मिलती है? इससे हमें शिक्षा मिलती है कि कोई भी गलत काम करने से पहले ये ध्यान ज़रूर दे लेना कि हमें ऊपर वाला देख रहा है और उसकी सज़ा हमें मिल जाती है। तो आज का विचार यही। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।